है सायंकाल रोजगार समाचार। UP triple S C ANM joining update, UP triple S C लेखपाल भर्ती result update, UP triple S C lower 2019 result update, UPPSC RO ARO new notification, RRC group D medical letter जारी और जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती और यूजीसी नेट, इन सभी महत्वपूर्ण खबरों को हम लोग डिटेल से जानेंगे। उससे पहले अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल पे प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। जी हाँ, मैं सायंकाल रोजगार समाचार ये मैं दैनिक डालता हूँ आप लोगों को, ताकि आप लोगों के दिन भर की जो भी अपडेट हैं वो आपको शाम को मिल जाए, बार बार आपको वीडियो देखना ना पड़े। तो इसमें ज़्यादातर UP triple S C, UPPSC इन सभी प्रकार के आयोगों की पल पल की अपडेट इसमें दे दी जाती है एक साथ, ताकि बार बार आप लोगों के लिए वीडियो ना बनाना पड़े। तो आप अगर चैनल ऑथेंटिक न्यूज़ पाना चाहते हैं तो इस चैनल के माध्यम से आप जुड़ सकते हैं और आप ऑथेंटिक न्यूज़ के लिए आपको बार बार सभी प्रकार की सूचनाओं के लिए एक जगह एक वीडियो में आपको सभी प्रकार की सूचनाएं मिल जाएंगी। तो आप इसको लाइक, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आइए वीडियो शुरू करते हैं। UP triple S C ANM join letter को लेकर के बात करते हैं। ये UP triple S C ANM join letter joining letter आधिकारिक कोई लेटर तो जारी नहीं हुआ, मगर जैसा कि बताया जा रहा है कि 25 तारीख को UP triple S C ANM की ज्वाइनिंग कराई जाएगी समारोह के माध्यम से, परंतु कोई लेटर जारी नहीं हुआ है, इसलिए जो एएनएम के छात्र हैं, छात्राएं हैं, वो भरोसा नहीं उनको हो रहा है, इसलिए उन्होंने आज एक ट्विटर कैंपेन का को भी चलाया, hashtag ANM joining letter, hashtag उसको यूपी ट्रिपल एस सी को, मुख्यमंत्री को, स्वास्थ्य मंत्री को टैग करके यूपी इन्होंने इन लोगों ने अब एक ट्विटर कैंपेन भी चलाया। देखते हैं इसका क्या असर होता है। फिलहाल इन लोगों का प्रस्तावित है कि 25 जून जनवरी को हम लोग इनकी ज्वाइनिंग को लेकर के 25 जनवरी को प्रस्तावित है। देखते हैं उस दिन होता है या नहीं। फिलहाल अभी कोई ऑफि-, ऑफिशियल टाइप से कोई लेटर शासन की तरफ से जारी नहीं हुआ, कोई नोटिस जारी नहीं हुआ है। अगली महत्वपूर्ण सूचना है यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल भर्ती को लेकर के। लेखपाल भर्ती का रिजल्ट अटका हुआ है कोर्ट कचहरी के चक्कर में, अभी भी लेखपाल भर्ती का रिजल्ट अटका हुआ है। आज इस, इस, इस केस में अपडेट आया है, जो अभी ये जो ये इसका जो केस है, रीट नंबर है सेवन सिक्स सिक्स थ्री, ये जो सेवन सिक्स सिक्स थ्री है ये लख-, लखनऊ में पेंडिंग है। इसकी जो इसको इसकी डेट 25 जनवरी मिल गई है, इसकी सुनवाई 25 जनवरी को होगी। और दूसरा जो केस है वो है सोलह नौ सौ इक्यावन, सोलह सोलह नौ सौ इक्यावन वाला जो केस है, इसमें भी डेट 24 तारीख मिल गई है। ये लखनऊ में, ये इलाहाबाद में पेंडिंग है। और जो दूसरा जो भी पहले मैंने बताया सेवन सिक्स सिक्स थ्री, ये लखनऊ में पेंडिंग है। दोनों की डेट मिल गई है। देखना ये है कि आगे क्या होता है। जैसे कोई इस पर ऑथेंटिक अपडेट आती है, 24-25 तारीख में क्या सुनवाई होती है, आपको इस चैनल के माध्यम से तुरंत ही सूचित कर दिया जाएगा। चैनल से जुड़े रहिए। अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो है यूपी ट्रिपल एस सी को लेकर के यूपी ट्रिपल एस सी का आज दो जो जेई के 2016 का रिजल्ट जारी हो गया है, ऑफिशियल तरीके से जारी कर दिया है। इसके बाद आज ही हो सकता है रात में या कल आपको एक या ऐसी सूचना मिल रही है कि लोअर 2019 का रिजल्ट भी जारी हो सकता है, तो लोअर का भी रिजल्ट जारी हो सकता है। तो आप लोग के लिए सौभाग्य की बात होगी, खुशखबरी की बात होगी कि ये भी रिजल्ट जारी होने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो ये भी एक महत्वपूर्ण खबर रही आप लोगों के लिए, यूपी ट्रिपल एस सी के छात्रों के लिए। अगली महत्वपूर्ण सूचना है UPPSC RO ARO notification 2023 को लेकर। इस पर हम लोग बात कर लेते हैं। आर ओ आर ओ दो हज़ार जो इक्कीस का रिजल्ट है वो कल आया हुआ है, इसमें काफ़ी कटाफ ऊपर गई हुई है। अब जो यूपीपीएससी ने रिजल्ट के पश्चात जो आर ओ आर ओ notification का है इस पर काम करना शुरू कर दिया है और आर ओ आर ओ ने बाकायदा सभी संस्थाओं से आर ओ आर ओ के जो अधियाचन है उनको भी मांगा है। कुछ अधियाचन आए हैं, मगर अभी 2021 के बाद 22 में इसका इसका अधिया इसका नोटिफिकेशन नहीं आया था, मगर इस साल आने की पूरी संभावना है। अगर ये नोटिफिकेशन जल्द आता है तो लगभग आपको पाँच से छः सौ पद देखने को मिल सकते हैं। परंतु अभी भी बहुत सारी संस्थाएं हैं जहां से ये अभी अधियाचन नहीं आया है, रिपोर्ट नहीं आई है कि वहाँ उनके यहाँ कितने पद खाली हैं। जैसे संभावना जताई जा रही है कि पाँच से छः सौ पद आपको इस नोटिफिकेशन में देखने को मिल सकते हैं। अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो है RRC group D medical letter को लेकर के RRC group D matter medical letter भी जारी करना शुरू कर दिया है। आरआरबी सिकंदराबाद ने आरआरबी सिकंदराबाद ने मेडिकल लेटर भी जारी कर दिया है। इसने दौड़ का कार्यक्रम पूरा कर लिया है और आज की ही नोटिस है ये 21 तारीख। तो दौड़ का कार्यक्रम जो छात्र जो जिन अभ्यर्थियों के पूरे हो गए उनका अब मेडिकल और डाकू डीवी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन दोनों एक साथ होंगे। तो इसने ये आर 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 सी सिकंदराबाद है, इसने मेडिकल लेटर भी जारी कर दिया। यहाँ पे आप देख लीजिए for candidate acquired physical test ये R R C level one recruitment post level one से seven physical efficiency test for result one post notified against scene R R C एक दो हज़ार इक्कीस शॉर्ट लिस्टेड चौबीस सौ चौबीस हज़ार पाँच सौ छियानवे कैंडिडेट वाज कंडक्टेड फ्रॉम बारह एक दो हज़ार तेईस को से इक्कीस एक दो हज़ार तेईस तक जो दौड़ में शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं। The qualify not qualified listed were published RRC website पर पब्लिश कर दी गई है। और अब कार्यक्रम the list candidate to be called, यहाँ पे लिखा document verification and medical examination, यहाँ पे मेडिकल एग्जामिनेशन और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन दोनों की बारे में बता दिया गया है, डीवी और एमई।
will be publish shortly, publish कर दिया गया है। तो जिन लोगों का सिकंदराबाद में है वो अपना मेडिकल के लिए तैयार हो जाएं। अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो है जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती और यूजीसी नेट को लेकर के है। पहले यूजीसी नेट पे बात कर लेते हैं। यूजीसी नेट की जो जो आवेदन की तिथि है वो दो दिन बढ़ा दी गई है। अब आपकी आवेदन तिथि तीन तारीख तेईस तारीख हो गई। यहाँ देख लीजिए, यूजीसी नेट दिसंबर 2022 नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने यूजीसी नेट 2022 परीक्षा के ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन लास्ट डेट बढ़ा दी है। यूजीसी नेट 2022 के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थी 23 जनवरी 2023 तक आवेदन कर सकते हैं। यूजीसी नेट में भाग लेने के इच्छुक अभ्यर्थी एनटीए की website U G C dot net dot N N T A dot N I C पर जाकर आवेदन कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। इससे पहले यूजीसी की नेट जो 2022 सत्र के लिए ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम तिथि जी थी वो 17 जनवरी थी, तो 23 तारीख बढ़ा दी गई, वन वीक बढ़ा दी गई है। अगली और अगली महत्वपूर्ण सूचना है जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती को लेकर के हम लोग बात कर लेते हैं। जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती में कल कल इस पर जो निर्णय आया परसों में, उसमें स्टे हटा दिया गया है, परंतु एक पूर्णिमा शर्मा का केस है उसमें ज्वाइनिंग ज्वाइनिंग ना देने को लेकर के स्टे लगा हुआ है। बाकी और पूरी भर्ती प्रक्रिया पे स्टे हटा दिया गया है। तो अब अब जो आयोग है वो भर्ती की प्रक्रिया को आगे बढ़ा सकता है और जो भी जहाँ पे रुकी थी वो उस प्रक्रिया को आगे बढ़ाकर भर्ती पूरी भी कर सकता है, परंतु जब तक पूर्णिमा शर्मा के केस में निर्णय नहीं आता तब तक ज्वाइनिंग को लेकर के स्थगित है मामला, उस पर स्टे है स्टे है, मगर भर्ती की प्रक्रिया पर लेकर कोई स्टे नहीं है। तो आयोग अगर चाहे तो इस प्रक्रिया को आगे बढ़ा सकता है और पढ़ाना भी चाहिए, वो अपने हिसाब से इसको रोक के रखा है। तो ये रही कुछ महत्वपूर्ण खबरें। ज़्यादातर इसमें खबरें यूपी ट्रिपल एस सी की ही होती हैं। तो आप लोग यूपी ट्रिपल एस सी के जितने भी छात्र हैं वो ज़रूर जुड़ जाएं चैनल के माध्यम से, आपको पल पल की अपडेट इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। चैनल पर नए हो तो एक बार फिर से मैं आग्रह करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।